राम रामजा भारत माता की भारत माता की शक्ती स्वरूपा जीन माता जी साला सर्बारा जी महराज बाबा खाटु शाम जी और वीर गोगा जी महराज ने मारो बारम बार प्रणाम राजस्तान पराकरम और परिस्रम की धर्ती है ये वीर माताओं की धर्ती है ये वीर बेटों को जन्म देने वाली वीर बिरांगना माताओं की पवित्र भूमी है आर इसलिए आर इसलिए राजस्तान जो ठान लेता है वो पत्थर की लकीर बन जाता है और यही जजबा मेरे सामने देख रहा गर्मी और धूप ने भी हिम्मत की परिशा लेना शुरू कर दिया है लेकिन आज देखिए परमात्मा की कुर्पा मौसम जरा ठीक लग रहा है और जब कुद्रत साथ देती है ना तो इशारा भी करती है कि हवा का रूप किस तरफ है साथ यों राजस्तान का किसान मेरे राजस्तान का नौजवान और आप सब माताएं बहने इतनी बड़ी संख्या में दूर दूर से हमें अपना आश्रवात देने आये हैं और पूरा राजस्तान कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार और आज चुरू ने ये बता दिया है कि चार जून, चार जून, चार जून, और जब मैं चुरू आया हूँ, तो दिल्ली से नरेंद्र, देवेंद्र के लिए आथिरवाज मांगने आया है, और जब नरेंद्र, देवेंद्र के लिए आथिरवाज मांगता है, तो आप लोग छप पर फार करके दे देते हैं, साथियों, बैटिए देवेंद्र जी, आज पुरा देश, विक्सित भारत होने के संकल्प पर काम कर रहा है, और इसमें, राजस्तान की बहुत बड़ी भुमिका है, जब राजस्तान विक्सित होगा, तो भारत भी विक्सित होगा, बीते दस साल में, मोदिने देश में जो काम किये हैं, उन्होंने विक्सित भारत की नीव तयार कर दी है, आज पूरी दुरिया हरान है, कि भारत इतनी तेजी से कैसे विकास कर रहा है, दुनिया को पता नहीं है, कि भारत की इस मिट्टी की बात ही कुछ और है, हम जो ठान लेते हैं, वो पूरा करके दिखाते हैं, पिछले दस साल में, आपने देश को बदलते देखा हैं, आप याद करिये, दस साल पहले, तब देश कितनी खस्ता हालत में था, कॉंग्रेस के बड़े बड़े गोटालों, और लूट के काराण, अर्थ व्यवस्ता चर्मरा गई थी, दुनिया में भारक की साख गिर्ती जा रही थी, आज़ादी के इतने दसक बाद भी, देश के लोग जीवन की छोटी छोटी जरुवत्व के लिए जूज रहे, करोडों गरीवों के सर पर छट नहीं थी, करोडों लोगों को पीने का पानी उप्लप्त नहीं था, हमारे गाउं अंधेरे में डुबे थे, वहाँ बिजली भी नहीं पहुँची थी, और लाखों करोड की लूट से, सरकारी खजाना खाली ही रहता था, आप लोगों ने भी सोचा होगा लिया, जब हालत इतनी खराब थे, इतने दसकों तक बुराईयां थी, तो इसका मन पर भी असन होता है, और आप सब देशवासियों ने मान लिया था, कुछ बदल नहीं सकता, अब देश का कुछ हो ही नहीं सकता, हर कोई निराशा में डूबा हुआ था, इसी हताशा निराशा में, 2014 में, आपने गरीब के इस बेटे को, अपनी सेवा का मोका दिया, हताशा निराशा, ये मोदी के पास भी नहीं फटक सकती, और मैंने ताई किया, कि हालात बदलने ही होंगे, और मेरे लिए तो, मेरा भारत, मेरा परिवार है, हमें इमान दारी से काम किया, कोरोना जैसा इतना बड़ा संकट आया, दुनिया सोचने लगी थी, कि भारत तो बरबाद हो जाएगा, दुनिया को भी बरबाद कर देगा, लेकिन इसी संकट में, हम भारतियों ने, अपने देश को, दुनिया की, पाँचवी सबसे बड़ी, आर्थ वबस्ता बना दिया, हम भी कह सकते थे भई, क्या करो, पुरी दुनिया में आपदाई है, हमारी यहां भी आपदाई है, मैं क्या करूँ, और हो सकता है, देश वाले मान भी लेते, लेकिन मोदी ने, वो रास्ता नहीं चुड़ा, चुनवतियों को चुनवति देना, यही तो हमारी मिट्टी की ताकत होती है, और हमारे राजिस्तान में तो कहते हैं, अपनी करणी पार उतर नहीं, हमने परिश्रम किया, और परिणाम लाकर के दिखा दिया, दस वर्सों में हमने, करोणों गरीबों को, प्रधान मंत्री आवाज योजना के तहट, पक्के आवाज दिये, पक्के घर दिये, जिनकी तिन तिन चार चार पिड़ी, जुक्की जोपड़ी में जिन्द की गुजारती थी, जो फुटपाँच पर जीने के लिए मजबूर थे, ऐसे करोणों लोगों को, पक्के घर दिये, और मुझे खुशी इस बात की है, कि हमने जो पक्के घर दिये न, पर मेरी माताओ, बेहनों, बेटियों के नाम पर है, वरना हम तो जानते हैं, हमारी समाज रचना ऐसी रही है, कि घर होगा, तो पुरुष के नाम पर गाड़ी होगी, पुरुष के नाम पर खेत होगा, पुरुष के नाम पर दुकान होगी, कि पूरूश के नाम पर, सब कुछ पूरूश के नाम पर, मोधी ने टाय कर लिया, कि सरकार जो घर देगी, वो मेरी महलाओं के नाम पर होगा। आप याद करिए पहले जब घर बनाने के नाम पर योजनाएं आती थी तब क्या होता था गरीब को पता भी नहीं चलता था उसके नाम का पैसा सरकार में बैठे लोग और उनकी पार्टी के लोग खा जाते थे लेकिन अब पैसा सी धे गरीब के खाते में जा रहा है अब गरीब को पक्का घर भी मिल रहा है गर में जरूरत की सुविदाएं भी मिल रही है साथियों आज जब जीवन आज जब हम जल जीवन मिशन योजना लेकर गर गर में पानी का कनेक्शन भी देने का लगातार प्यास कर रहे है राजस्तान में करीब पच्चास लाख घरों में पीने का पानी पहुंचाने का कनेक्शन दिया जा चुका है कॉंग्रेस सरकार हमारी इस योजना में भी ब्रस्ट आचार करने का मोका नहीं छोड़ती थी अब उन कमियों को भी दूर किया जा रहा है वहाँ पीछे सुनाई नहीं देता क्या सुनाई दे रहा है अच्छा यह तो आपका उत्सा है इसलिए देखे राजिस्तान के साड़े चार करोड जरुरत बंदों को हर महिने मुप्त राशन भी दिया जा रहा है यानि जीवन के हर पड़ाव पर भाजपाज सरकार गरीब के साथ खड़ी है जो काम इतने दसक में नहीं हुए वो हमने दस साल में करके दिखाए और इसलिए मैं कहता हूँ जब नियत सही तो नतीजे सही और साथियों बस साल में जो हुआ लोग तो कहते हैं बहुत कुछ हुआ पहले की सरकारों के तुलना में बहुत कुछ हुआ आप भी कहते हैं अरे मोदी जी तो राद दिन दोड़ते हैं काम करते ही रहते हैं सोते हैं के नहीं सोते हैं आप लोग बताते हैं मुझे पता है लेकिन काम कितना भी क्यों न हुआ हो औरों की तुलना में अनेक बुना हुआ हो लेकिन मुहदी के मन की बात में आज चुरू मैं बता देता हूँ बता दू बता दू देखिये जो अब तक हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर आप आजकल बड़ी-बडी होटल में खाना खाने जाते है न तो पहले अपटाईजर लेकर के आते हैं कि ठोड़ी जो तीन चार का में जर्ए बड़ी च्टाकेदार चीजे परोस्ते हैं तो कभि लगता है यार। इतना है पेट तो भर गया आप खाना क्या खाएंगे यह जो मोदी ने किया है ना वो तो एपेटाइजर है एपेटाइजर अभी तो पूरी खाने की ठाली आली बाग की है बहुत कुछ करना है भाईयों बहुत सारे सपने हैं हमें देश को बहुत आगे लेके जाना है साथियों आज देश में मोदी की गारंटी की चर्चा हो रही है मोदी की गारंटी कैसे पूरी होती है और कितनी रप्तार से पूरी होती है मैंने मेरी माता और बहनों को गारंटी दी थी कि गरीबों का उजवला सिलिंडर सस्ता किया जाएगा ये गारंटी पूरी हो वही है मैंने वहाओं को गारंटी दी थी कि बीजेपी सरकार बनते ही कॉंग्रेस के पेपर लिक इंडरस्टी के खिलाब जाच बिठाई जाएगी ये गारंटी भी पूरी हो गई है मैंने ये भी गारंटी दी थी कि राजस्तान का मेरा किसान सेखावटी के मेरे लोगों के लिए पानी की समस्या को खत्ब किया जाएगा जिस E.R.C.P. प्रोजेक को कॉंग्रेस ले लटका कर रखा था हमने उसे नकेबल शिक्रूत किया बलकी तेजी से काम भी जारी है इससे पीने के पानी और लाकों हैक्टर जमीन को सिंचाई का भी लाब मिलेगा हमने हर्याना से समझोता करके शेखावटी में पानी लाने का रास्ता भी साप कर दिया है भाईयों और भेनों भाजपा जो कहती है वो जुरूर करती है दूसरी पार्टियों के तरफ भाजपा केबल गोषणा पत्र नहीं जारी करती हम तो संकल्प पत्र लेकर के आते हैं 2019 में हमने जो संकल्प पत्र जारी किया था उसके जादातर संकल्प पूरे हो चुके हैं और दो साल कोविर के संकट के बावजुद भी मोदी ने आपको जो वादा किया था वो वादा पूर्णा करने के लिए एडी चोटी का जोर लगा दिया है राजस्तान के मेरे भाई भेंड जम्म कश्मीर की धर्ती पर जो मेरे बीर जवान शहीद हुए ने उसमें मेरे इस सेखावटी के जवान भी शहादत मोली थी उजम्मी कश्मीर जहाँ पर मेरे राजस्तान के वीरों का रक्त आज उजम्मी कश्मीर से आर्टिकल तीन सो सतर खत्म हो गया तीन तलाग पर कानून हमारी मुस्लिम बेहनों की मदद कर रहा है और मेरी मुसल्मान माता ये बेहने समझे ये तीन तलाग आपके जीवन पर तो खत्रा था ही था मेरी मुस्लिम बेटियों के सर पर तलवा लटकती रहती थी मोदी ने आपकी रक्षा तो की है लेकिन मोदी ने हर मुस्लिम परिवार की भी रक्षा की है क्योंकि मुसलिम परिवार का वो पिता वो कभी सोचता था कि बेटी की शादी करके बेजा तो है दो तिन बच्चे हो जाएंगे उसके बाद अगर वो तीन तला करके बापिस बेज देगा तो मैं बेटी को कैसे समालू भाई को लगता था अगर तीन तला के कारण मेरी बेहन गर वापिस आ गई तो मेरा परिवार कैसे चलेगा हर मा को लगता था कि इतने उत्सा और उमंग्य साथ बेटी को शादी करके भेजा है लेकिन तीन तलाक कह करके अगर बेटी को लोटा दिया तो मेरी बेटी की जिन्दगी का क्या होगा यह पूरा परिवार तीन तलाक के नाम पर लटकती तलवार के नीशे मुसिबत में जिन्दगी गुजारता था मोदी ने सिरफ मुस्लिम बहनों को नहीं सभी मुस्लिम परिवारों की जिन्दगी को बचाया है लोग सभाओं में महिलाओं के लिए आरक्षन का कानून भी संसत्य पारित कर दिया है यह भाजपाई है जिसका संकल्प पत्र भी अपने आप में एक गारंटी माने जाना लगा है साथियों आज मैं चुरू आया हूँ तो कुछ पुरानी आदे भी ताजा हो रही है इससे पहले मैं जब 26 फरवरी 2019 में चुरू आया था तो उसी समय देश ने बाला कोट में एर स्ट्राइक की थी हमने आतंकियों को सबक सिखाया था और तब मैंने जो शब्द कहे थे चुरू की धर्ती पर जिन शब्दों को मैंने दोहराया था मैं आज फिर एक बार इस वीरों की धर्ती पर आया हूँ तो मेरे उन भावों को दोहराता हूँ तब मैंने कहा था यहीं चुरू मैं कहा था सौगंद मुझे इस मिट्टी की सौगंद मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूँगा मैं देश नहीं रुकने दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा मेरा बचन है बारत मा को तेरा शीष नहीं जुकने दूँगा लेकिन साथियों आपको याद होगा हमारी सेना ने जब सर्थिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक की तब कॉंग्रेस और उसके साथ ही क्या भाचा बोल रहे थे इसी गबंडिया गडबंदन के लोग हमारी सेना से शार्य के सबूत मांग रहे थे भाई और भेनों सेनाओं का अप्मान देश का विभाजन ये कॉंग्रेस पार्टी की पहचान है जब तक इंडी एलाइस के लोग सब्ता में रहे इन्होंने हमारे जवानों के हाथ बांद कर रखे दुश्मन हमला करके चला जाता था ये जवानों को जवाब देने की इजाज़त नहीं देते थे हमारे जवान वन रैंक वन पैंशन की मांग करते थे कॉंग्रेस दे इसे भी पुरा नहीं होने दिया हमारी सरकार मनी तो हमने सैनीकों को वन रैंक मन पैंशन की अधिकार भी दिया और सीमा पर पलट वार करने की छूट भी खुली छूट दे दी है आज दुश्मन को भी पता है ये मोदी है ये नया भारत है ये नया भारत गर में गुश कर मारता है साथियों बेज हिच से भी जादा कॉंग्रेस ने हमेशा तुश्टी करन को प्रांथविक्ता दी है ये लोग तुश्टी करन के लिए किस हद तक जा सकते हैं ये देश ने देखा है ये वो लोग हैं जिनोंने कौट में जाकर कहा था कि प्रभू स्री राम तो कालपनीक है अभी कुछ महिने पहले ही अयोध्या में बव्य राम मंदिर का सपना पूरा हुआ पूरा देश प्रान प्रतिष्टा का उत्सव मना रहा था लेकिन कौंग्रेस पार्टी खोले आम हमारी आस्ता का अपमान कर रही थी साथियों दो देश ने कौंग्रेस पी पापों की हमेशा किमत चुका ही है और अभी अभी तो मुझे पत्रकार बता रहे थे कि कौंग्रेस पार्टी ने एक एड़वाईजरी निकाली है और एड़वाईजरी भी इतनी डरे डरे निकाली है उन्होंने कौंग्रेस की सभी काईयों को कहा है कि आयोध्या राम मंदिर की चर्चा अगर निकल पड़े तो मुझे ताला लगा देना कुछ बोलना ही मत उनको लगने लगाए कि अगर राम का नाम लिया तो पता नहीं कब राम राम हो जाए ये हाल हो गया उनका एड़वाईजरी निकालनी पड़ रही है भाईयो भैनो हमारा देश हमारी आस्ता इनका इतना खोर अपमान कि देश सह नहीं सकता है लेकिन भाईयो मैंनो अब जब इन परिवारवादी बरस्टाचारियों की लूट का हिसाब हो रहा है तो वोत के सब एक हो गए हैं मैं कहता हूं बरस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं बरस्टाचारी बचाओ अम मुझे बताईए, ब्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए, देश को ब्रस्टाचार से मुक्त करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ब्रस्टाचार ने देश को बरबाद किया है कि नहीं किया है, ब्रस्टाचार ने नव सवानों के सपनों को चूर चूर किया कि नहीं किया है क्या अगर मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता हूं कि सही है कि गलत है। सही है कि गलत है। मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई जारी रखो। आपके अशिर्वाद है। पूरी ताकत से अशिर्वाद मिलेंगे। आपने देखा होगा इस समाए गमंडिया गड़मंदन के लोग चुनाव की रेलिया नहीं कर रहे है प्रस्टाचारियों को बचाने की रेलिय कर रहे है आप मुझे बताईए कॉंग्रेश के साउसत के ठिकाने पर छापा पड़ा और वहां से अलमारी में बक्सों में बंद किये हुए तीन सो करोड रुपिय से जादा मिले और टीवी पर देश ने देखा और केवल कॉंग्रेश के एक साउसत के पास से एक जगा पर से तीन सो करोड का खजाना मिला है और क्या क्या होगा वो तो भी खोजना है दस साल में अकेले इडी ने ब्रश्टा चारियों से एक लाग करोड रुपिय से जादा की संपति जब तक ही है और मैं आप से पूछता हूँ ऐसे लोगों पर कारवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए ऐसे लोगों ने जिन्दगी जेल में बितानी चाहिए मैं इन प्रश्टा चारी परिवारवादियों से कहना चाहता हूँ कितने भी जूट फेला लो ये मोधी डरने वाला नहीं है साथियों कॉंग्रेस और इंडी घडबंदन का सिरफ अपना हीत यही उनका कारकम है इन्हें गरीब दली सोसी वंचित के कल्याण से उनके सम्मान से कोई मटलब नहीं है ये वही लोग हैं जिन्होंने कभी बाबा साब आमबेड का सम्मान नहीं किया इसी कॉंग्रेस ने बाबा साब को दसकों तक बारत रत्न नहीं मिलने दिया इन लोगों ने देश में आपातकान लगाया, सम्मिधान को बंदग बनाया इस इंडियन लाइन्स के लोगों ने कभी पिछणा वरगायों को सम्मिधानिक दरजा नहीं दिया दसों को पुरानी ये मांग, मोदी ने पुरी बाजपा ने देश को दलीत राश्पती दिये, देश की पहली आदिवाती माहिला राश्पती दी दी लेकिन इन्हें चुनाव हरवाने के लिए इंडी गडबंदन वालों ने पुरी ताकट लगा दी अब 19 एपरिल को, 19 एपरिल को सोशितों, वंचितों के ऐसे विरोधियों के साथ क्या करना है आपको पता है ना, 19 एपरिल को क्या करना है पता है ना, पता है ना, अपनिया राजतान में कहते हैं अकल मन्ने इशारोई गणो, साथियों चूरू में बाय देवेंदर जानजडिया जी, जुन्जनू में शुपकरान चोधरी जी, सीकर मैं, स्वामी सुवेदानन सर्त्वती जी, मैं आज आपके पास, उन सब के लिए आशिरवाद मांगने आया हूँ और आप मैं से बहुत कम लोगों को पता होगा, मैं आज बता देना चाहता हूँ चूरू में जो उमीदवार है दिवेंदर और दिल्ली में है नरेंदर आप मैं से बहुत कम लोगों को पता होगा, देवेंदर के साथ मेरा बहुत पूराना निकट नाता रहा है और जब मैं देवेंदर को पहली बार मिला, जब मैंने उसकी मा की बाते सुनी मेरे मन को छूग गया, कि मेरे देश के आन बान के शान के लिए शेखावटी की गरीब मा, अनपड मा, अपना बेटा जिसका शरीर मुसीबतों से गुजारा करने वाला शरीर है लेकिन उसको भी दुनिया में देश का नाम रोशन करने के लिए मा प्रेरित करती है और देवेंद्र भी गरीबी की परवा किये बिला, जी जान से जुट करके भारत का सम्मान बढ़ाया है देवेंद्र को टिकट देने के पीछे, मोदी का मकसद यही था कि जो गरीम मा का बेटा होता है, उसके सपने भी पूरे होने चाहिए मोदी का देवेंद्र को टिकट देने का मकसद यही था कि मेरे देश के जो खिलाडी है पूरे हिंदुस्तान के खेल जगट के बेटे बेटिया हैं उनको प्रोच्छान मिले कि आपका खेल का कारकाल ये देश कभी भूलने वाला नहीं है और उसका सिम्बॉल ये हमारा देवेंद्रा है और इसले में चुरू वाच्छियों से विशेश रुपते ऐसा गरीबी से ही लड़ा ऐसा नहीं दुनिया में जाकर के देश का डंका बजाया ऐसे मेरे साथी को चाहे वो चुरू हो जुझनु हो या सिकर हो आप भारतिये जनता पार्टी को भरपूर आशिरवाद दीजिए और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ आपके सपनों को पूरा करने के लिए मैं एडी चोटी का छोर लगा दूँगा जी गर्मी कितनी क्यों न हो मतदान पूरा होगा के गर्मी के कान मतदान कम होगा ऐसा नहीं होगा ना गर्गर जाएंगे माताओ बेहनों को मेरी बात बताएंगे चुनाव जीतने के लिए मतदान करेंगे अच्छा मेरा एक और काम करेंगे मेरा पर्सनल काम है करेंगे गर्गर जाकर कहना कि हमारे मोदी जी चुरू आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे मैं यहाँ भाजपा के सभी वरिष्ट नेताओं को भी सारवजनी गुरूप से प्रार्थना करता हूँ सारवजनी गुरूप से कभी-कभी करना पड़ता है ऐसा है कि चुनाओं का समय है हर किसी के जिम्मे बहुत सारा काम है लेकिन इनको मन में रहता है कि प्रदान मंत्री जी आए और हम नहीं जाएंगे तो कैसा लगेगा मेरी आप कारकरताओं से विरंती है कि आप बिल्कुल मेरी चिंता छोड़ दीजिए सभी कारकमों में वरिष्ट लोगों को दोड़ने की जरुवत नहीं है कोई छोटा कारकरता भी रहेगा तो मोदी भी छोटा है छोटे के मगल में बैठ जाएगा आप कृपा करके सभी कारकमों के लिए मत दोड़गे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की